राम राम भायों के हाल चाल सात्यों आज हम आए हैं करनाल हर्याना के अंदर एक ड्रेगन फ्रूट के फार्म पे यहां पे साथ भीगा की जमीन के अंदर ड्रेगन फ्रूट की खेती से साल का 15 लाग का फ्रूट बेचा जा रहा है अगर आप अपने खेत में एक भीगा या द सबस्क्राइब नादरेगन फूट फार्म से जाना जाता है यह डिस्टिक करनाल घ्रॉनदा कस्बे से हरियाना में थोड़ा पहले पारे में अपने बीजाए कि आप पढ़ाई कहां कर चुके हैं इसके बाद इस खेती में कैसे आए पच्छुली मैं इससे पहले जो जोब कर तरा था ब्रोड में ही जोब कर रहा था मैंने लास्ट मंथ ही रिजाइन दी अपना जोब से पांस साल से मैं साथ अफरीका में था केप टांट में मैं हाइड्रो कार्दी इविजन में सीनिर इंजिनियर था वह पर तो वहां पे ही मैंने की फार्मिंग देखी पैले जिस्टेट में मैं रह रहा था महां का क्लाइमेट कंडिशन ओल्मोस्ट हमारा हर्याना जैसा ही था एक तरह से तो मैं सोच रहा था कि जब वहां ग्रो हो रहा है तो यहां ट्राइ क्यों नहीं किया जाए और मन में यह था कि नोकरी कप तक की हो गया क्योंकि सब्सक्राइब यहां से अगर मैं ट्रेवल करता था तो उसका जाने का एक्सपेंस महां तो पहुंचने का पूरा एक्सपेंस कंपनी मेरे को देती थी जब मैंने शुरुवात की थी तो 2500 से चालू किया था तो पांस साल में कॉंटिनू रहा ग्रेस होता र इतना पहुंच गया था साड़े तीन लाख हर महिने की जॉब तो बहुत अच्छा है वो जॉब क्यों छोड़ दिया अपने उसके क्या खास हो जा थी देखिए सबसे बड़ी बात तो मेरे माता पीता की उमर हो चुकी है और बासट साल मेरी माता जी की उमर है तो उनको भी मन में यह आ गया था कि अब कम से कम एक दूसरा अल्टरनेट ढूंडना चाहिए को रोना के टाइम में काफी जोब गई लोगों की और काफी बिजनस भी ठफ हो गे थे लेकिन खेती एक ऐसी चीज है जो आप पैदा करेंगे वो बिकी जाएगा अल्टिमेटली फार्मिंग और यह हमारा बाप दादा फार्मिंग करते आये थे तो यह इस चीज में हमारा हाथ बैठा हुआ था और उसके मैंने दिमाग में यह सोचा कि नॉर्मल जो धान और गेहों कि हम खेती कर रहे हैं उसमें कुछ हमारा ज्यादा इंकम जनरेट नहीं हो पालता तो एक ऐसी कोई फसल लगाय जाए जिससे एक सेकेंड्स उर्स ओफ इंकम जनरेट हो चाहिए मेरे को उस टाइम इतना आइडिया नहीं था कि इतनी इंकम जनरेट हो पाईगी इससे लेकिन एक सेकंड्स ओफ इंकम के रूप में लेके चला था उस चीज को आपने इसकी शुरुआत फिर यह पेकड में लगाने के बाद में कुम्प्लिकेशन आये काफी सारी क्योंकि इसके बारे में जानकारी बिल्कुल नहीं थे किसी को भी नहीं कोई वीडियो थी नहीं कहीं पर कोई रिटन था होटी कल्चर डिपार्डमन एग्रिकल्चर डिपार्डमन भी इसके बारे में बिल्क सब्सक्राइब करने के लिए रूट डेवलप होने के लिए 45-60 डेज लगते हैं तो 60 दिन के बाद उनकी रूट डेवलप हुई सब तक हमने अपना तेयारी की पोल्स वगएरा बनाई उसके बाद में हमने तो थालजन नाइटीन में प्लांटेशन किया हाफ एकड में हाफ एकड हमार अच्छा चला उसके बाद हमारा और फूट भी हमारा अच्छी रेट में भी था उस टाइम पे यह समझ गया चलिए बाई लग उस टाइम पे डेंगु का सीजन बड़ा जबरदस चला ता बहुत स तो उस समय पे हमारा काफी सारा सेल आउट हुआ बहुत सारा अच्छा रेट पे हमारा गया उसको देखते हुए फिर हमारा आगे और होसला बड़ा जब हमने कोशिश यह रखी कि और इसका प्रड़क्शन देखते हैं कहां तक मैक्स जाता है तो आपका पहले साल कोई प्र इसका प्रड़क्शन कब आया 2020 में 2020 के इसका प्रड़क्शन चालू हो गया और यह एक ऐसी फसल है जो सीजन वाई चलती है जैसे रेनी सीजन स्टार्ट हो जाता है माई से लेके दिसंबर तक यह इसका प्रड़क्शन देता है अच्छा ऐसा नहीं कि एक बार आपका हो रहा है तीसरा अभी यहां पर रेडियो हो रहा है तो यह साथ बार फ्रूटिंग और फ्लावरिंग देगा देता है साल के अंदर तो यह पहले साल आपने कितने पोदे लगाए थे पहले साल हमने आदा एकर से शुरुआत की थी हमने 200 पोल लगाए थे जिसमें 800 पोदे तो उसके अंदर आपकी 2020 के अंदर कितनी प्रोडक्शन आई 2020 के अंदर दो लाग 25,000 उपया हमको ओर लगा यह सेल हो गया हमारा कितने किलो निकला था यह समझ के चलिए हमारा 2.15 टन माल निकला था और किस रेट पे विका यह हमने उस टाइम पे जब होलसेल में हम जाने ल कहीं नहीं मिलने वाला है तो आपने पहली बार होलसेल में ही बेचा और अजाद पुरमंडी में बेचा वहां पे आपको क्या रेट मिला वहां हमको रेट बहुत डाउन मिला था 110 120 130 तक हमारा 150 तक गया हमारा लास में सीजन के अंड तक तो हमने मार्किटिंग इस तरह से कि करें उसके बाद में को समझ में आया जितने भी हमारे नर्सिंहों थे डोक्टर के एक सेंपल दिया उसके बाद में डोक्टर ने चेक किया क्या चीज कोई नहीं चीज है तो ली डाउक्ट्टर जुू करता है हम ने अनको रिक्वेस्ट इश्ड है कि पर्पूर नंदर में तो आप इसको अपने पेशंट को recommend किजो तो वहां से रिटेल के अंदर जब customers जोढने लगें to कुछाष रिटेल में तो अपने प्राइस port थीजा हमने चालू किया और थ्री वंट Mickleardand pg तक हम 2019 में उसकी इनिशियल कोस्टिंग क्या पड़ी थी हमारा जो ओवरॉल खर्चा माना जाए तो 2,15,000 के राउंट फिगर में 2,20,000 पकड़ लेता हूँ क्यों कि मैं सेंप्लिंग तो अलड़ी बाहर से पर्चेस कर चुका था तो 60-70 रुपय में एक अच्छा पोदा मिल जाता है अच्छो मैं 60 रुपीज ही काउंट करके चलता हूं उसका तो 800 पोदे का अपने हिसाब से तो आपका साथ रुपय का कोचिंग आया था एक प्योद क जी और 40,000 रुपय के आप पोदे पकड़ के चलिए ठीक है आठ सो बाकी 10-15,000 रुपया इसका पोल का गाड़ना हो गया या फिर मिटी खाज जो भी वो लेवर तो आप खुदी कर रहे थे वो टोटल मिला के इतना ही हमारा खर्चा है था कोई खेत की बुहाई करवाना कि कभी नहीं आएगी जो मदर स्टोक में आई थी ठीक है तो इसको नर्सरी से आपने ट्रांस्प्रांट कर रहा है ना जी तीसरा साल जैसे हमारा हुआ हमारा प्रोडक्शन 4.25 तन के आसपास पहुंच गया अच्छा जो हमने माल बेचाड ओवरॉल साड़े साथ लाख हमारे कस्टोमर का इतना ज्यादा लिंक बन गया अपस में इतना समझ के चलिए ओरोल लोग हमको जानने लगे कि यहां पर ड्रेगन फूट की फार्मिंग होती है और मॉस्टली दुकानों से ना लेते हुए लोग यहां से लेने की कोशिश ज्यादा करते हैं एक एवरेज म 400 ग्राम के आसपास है 300-400 के बीच में 170 180 190 तक हमारा माल जाता है होलसेल में अच्छा 190 रुपे किलो मैक्सिमम मैक्सिमम डिटेल की बात करें अगर चोटा साइज रह जाता है कोई फूट माली जे 300 ग्राम के आसपास का फूट है तो हम रिटेल में 200 रुपया दे देते हैं अ 2021 में मार्च 25 को अच्छो पहले आपने आदा एकड़ लगाया था इसके पूरा एक एक एकड़ उसके बाद लगाया हमने तो आपके पास कुल्मिला के कितने होगे पोल नए कितने डाले यह हमने करीब न 505 के आसपास पोल डाले थे और 200 हमारे पुराने थे यानि 705 या 10 के आसपास हमारे पोल अगर बाउंटरी के कंसीडर कर ले 750 पोल है 715 पोल है जिसमें गरीब-गरीब 2900 पौदे आपके पास यहां पे इस फार्म पे है जी सर तो आपका 2022 के अंदर इस साल का आपका क्या इसमें कितना माल भिक रहा है आपको क्या लग रहा है कितना आपका प्र आपके इस बार का हम को रोल कल्कुलेशन यही है कि अगर कंसीडर करके चलें तो दस से बारा टन के आसपास हम क्वेस्टी मेट है कि इतना माल हमारा आना चाहिए ठीक है कि यह डिपेंड करता है फ्रूट के साइज के उपर अगर फूट आपके 200 200 ग्राम के लगेंगे चाह अच्छा है देखा मैंने फूट का साइज अगर 400 ग्राम तक भी आपका जाता है तो एक अच्छा रेट मिल जाएगा आपको और ओवरोल कल्कुलेशन में भी काउंट करें तो काफी अच्छा जाता हमारा लास्ट यह कंसीडर करें जो हाफ एकड़का है एक 26 किलो की निकली लगाने के दूसरे साल डेट साल के बाद तीसरे साल में यह आवरेज आपका 20 से 25 केजी फॉर्थ यह जैसे ही आएगा वह 30 केजी तक पहुंच जाएगा उसके बाद 30-35 में आपका एक सरकल बना रहेगा क्योंकि आप इसके दीर दीर प्रूनिंग करते रहेंगे इसकी दूसरा आप इसमें और चीज अच्छी बता रहे थे कि यह जैसे हम टमाटर की खेती करते हैं या कुछ भी और ऐसी खेती करते हैं जिसमें पेरिशिबलीटी का बहुत ज्यादा प्रॉब्लम रहता है कि आज हर्वेस्ट हो है तो कल तक बेचना पड़ेगा यहां पे आपक आपका क्या यही कुछ वजात है जिसके वजा से आपने इसकी खेती चालू करी यह पोधा है जो इतना लंबे समय तक फ्रूट देता है ऐसा को मेरे साब से मैं जहां तक मेरी नोलीज है ऐसा कोई पोधा नहीं है जो लगातार पांच से छे मईने आपको फल दे दे अच्छ इसका एक साइकल बना रहेगा अनिंग कॉंटिन्यू रहेगी उसको और बीच में जो स्पेस रहता है 11 फिट का स्पेस है इसके बीच में आप कोई भी क्रोप कीजिए धान छोड़के आप कुछ भी लगा सकते हैं इसके बीच में तो इसकी बात करें तो यह और प्लांट ट कर सकते हैं अच्छा इंटर क्रॉप की बात करी आपने इसके बीच में आपने यह लाइन डाल रखे जहां पे आपका भी फसल गटी है यहां से मक्का कट गया जिए आप यहां देख सकते हैं जी यानि कि लगा रखा है इसकी बात हमने देखा ता कुछ बिंडी मिंडी कर र जरूरत हो अच्छा जैसे दानी आप इसके बीच में लगा सकते हैं क्योंकि इसको पोदे को बहुत कम पानी की जरूरत रहती है रितीले इलाकों का पोदा है जैसे की डेजर्ट के अंदर रहती है तो पानी ज्यादा होने से फंगस वगरा की बिमारी आ जाती है तो इसमें बीच में भी आप खेती कर सकते हैं और वो आपका एडिशनल इंकम ही है एक तरीके से आदा खेत आपने ड्रेगन फ्रूट को दिया बाकी आदे खेत के अपनी सब्जियां वगरा भी बहुत सकते हैं तो इसका एक स्टार्टिंग से लेकर एंड तक एक पूरा इसका मैंको कब लगाया जाता हैं कैसे लगाया जाता है पूरिक कबात ऀफरी कि रहता है वो आपको जून 15 से लेके अगस जिए-सब्री तक टैंपरेचर जब भी फरवरी यह समझ के चलिए 15 तारीक तक हमारा टेंपरेचर 10 के उपर स्टेबल होने लगता है तो उस समय पे लगा सकते हैं वो भी बैस समय रहता है हमारा नोर्थन वैल्ट के लिए या अगर उस टाइम पे गेहूं की फसल अगर किसी भाई की नहीं कटी है कोई गेहूं की फस पानी के बाद 12 गंटे के अंदर अंदर पानी क्या निकासी हो जाने चीए जमीन को पानी पी लेना चाहिए अगर पानी खड़ा रहा गया जैसे चीकनी मिट्टी में होता है वहां पर यह सक्सेस्फफुल नहीं होगा मिट्टी की जान जरूर करवाए अगर सेंटिफिक की अगर आपकी पान्स से लेकर साथ के बीच में तो दी बेस्ट इसके लिए ऐसा नहीं है कि इसके उपर रहेगी तो आप करने पाएंगे उसमें थोड़ा पोदे की ग्रोथ में थोड़ा इफेक्ट करता है उसके बाद में आप जैसे आपकी खेत की बुहाई कर वा लेते हैं इसके बाद आप पोल लगाते हुए एक चीज का ध्यान जरू रखा जाता है कि मैक्सिमम सनलाइट आपके पोदे के उपर पड़े और जो आपके हावा चलती है जैसे हमारे हर्यानी भाष्ण बोला जाता है कि परवा पच्छवा चलती है यानि इस्ट वेस्ट वेस्ट चल चलती है तो उसे पोल के उपर इंपकरता है और यह पोदा सहरे पोल के सहरे चलता है इससे डेमेज होने की काफी संबावना हो जाती है जैसे ही आपने फरवरी मार्च में प्लांटेशन किया अगस्त आते-ाते ही आपका जो पोदा है चार आपने पोदे लगाए एक हर साइ प्रून कहां से किया जाएगा यह रिंग जो है रिंग से एक इंच ऊपर छोड़के आप उसको प्रून कर दीजिए चारो पोधे को प्रून जैसे करते हैं आप 15-20 दिन के बाद आप देखेंगे कि नए सूट्स आने चालू हो जाते हैं हर डारेक्शन में एक लीव से 4-5 पा लीव से प्रून का ही खर्चा है अगर आप खुझ से बनाते हैं यह पोल और रिंग अगर खुझ से बनाते हैं तो आपका 600 रूपीज मेंको पोदे लगा सकते हैं दो हजार सो त्यक है क्यूंकि एक पोल के उपर चार पोदे लगाने के बाद में जैसे यह आपका पोदा 14 से 16 महीने को होता है यानि इसकी जो मौनसून जैसे ही आता है मैं यून में तो आपका प्रोडक्शन चाल हुआ जाता है तो इसको दो टनी पकड़ के चलते हैं तीसरे साल में आपका प्रोडक्शन जाएगा चेंसे लेके आट टन के बीच में चोथे साल में आपका 10 टन पे एक स्टेबिलिटी आपको मिल्टी आजाएगी तेडिया आपको अगले बीस एक साल तक हर साल लगातार दस टन एक एक कर चेंसे प्रोडक्शन चलती रहेगी और इसका रेट मंडी का माने तो 110 रुपे 20 रुपे 30 रुपे से लेकर 150 रुपे तक जाता है और अगर आप इसे डारेक्ट कस्टमर तक मार्केट कर रहे हैं तो आपका ये 250 से लेकर 300 त को रिटेल कर लेते हैं तो फिर आपका डबल हो गया यानि की 25 लाग की आपकी हर साल की इससे अर्निंग हो जाएगी स्टेडी पहले साल लगाने में तो हमारा खर्चा इतना है वह पहले साल अगर और ऑरोल कैलकुलेशन करें तो आज के समय पर पांस से छे लाख रुपे के बीच में आपका खर्चाएगा ड्रिप के साथ अपने ड्रिप नहीं हमारे हैं ड्रिप नहीं लगी क्योंकि हमने जब लगाए था हाफ एकड लगाया था हाफ एकड पर सबसीडिए नहीं मिलती है इसके बाद नेक्स्ट येर में कितनी लेबर वीवर का खर्चा आता है और चलिए कि तीन से चोथे महीने में हम इसमें खाज डालते हैं जो हमारी बर्मी कंपोस्ट होगी या फिर जो काव डंग मैनुवर हो गया वो नॉर्मल खाद है वही इसका मुस्ट लिए खर्चाता है अगर और गैनिक में काउंट करें एक लंग सम काउंट करें तो एक 50,000 में क पकड़े या हम सो भी मान लें कि बहुत हम लीस्ट मान के चलते हैं कि रेट नहीं मिला तब भी आपका 10 लाग का भिकता जाएगा जो हम किसी भी अन्य भागवानी से या मोटी फ़सलों से कंपेर करें इंफाक्ट अगर हम सबजियों से कंपेर करें तो काफी अच्छा ये यह जैसा कि देख सकते हैं यह अच्छा हम इसको यूज करना चाहते हैं आपने ड्रेगन फूट के अंदर में ताकि फर्टिलाइजर की एक जो कमी है वो भी कंप्लीट हो और यह वी एक तरह से हमको यूज आए तो बेसिकली यह इंटर प्रॉपिंग करने से जिए आपकी और कितना अगर इस लगा के ही निकल जाएगा और ड्रेगन फूट से फूट की सेल हो रही है वह आपका सिर्फ परसंट प्रॉफिट हो जाएगा यहां पर जो साइज है वो भी काफी अच्छा है और इसको हर्वेस्टिंग करने का क्या तरीका रहता है क्योंकि हाथ से तोड़ने से तो पता है यह जो डिये और छाई की अपर狂 यह सी सब्मेट के साथ में एक ड मेंज़ों के साथ जुदा रहता है अच्छा कि अपकर पूर के शास्म प्सकों नहीं लागना चलिए तो इसक अन्दर वेट जाद होता है यह बने यह तो देख लिया कि साइस बहुत अच्छा है मैं देखना चाहरा हूं कि यह मीठा कितना है तो यह काटके देखते हैं आप ही घाटी है आप ही घाट रहा है बड़े गट रहा है क्या बात है आप इसका रंग देख सकते हो आई हो एक दम बहुत ही पानी से बरावा और खाल इतनी पतली कि यह काफी जूसी रहेगा और क्रंची रहेगा बहुत कि शुकुंदर से भी ज्यादा लाल है कि इसका टेस्ट देखते हैं कैसा मश्टा है कि क्योंकि शादियों के अंदर जितने अक्सर खाया ना उन में टेस्ट मिलता नहीं है मिठास होगी इसका ब्रिक्स इंडिया के अंदर पूरा मैचोर करके फ्रूट करते हैं और जब बहरा अब्रोड से फ्रूट आता है वह हमारा यह मैचोर नहीं रहता वह क्योंकि ट्रांस्पोर्ट में रहेगा काफी समय तक तो वह एक दम उसको यह समझे ग्रीन स्टेज में ही कट कर लेते हैं बहुत ही जाता मीठा है और मैं बता नहीं सकता सही में बहुत मीठा और इसका कोई भी कस्टमर अराम से 500 रुपी किलों से उपर तो दहीं देगा इन्वाक मैं कुछ चार-पांच किलों भी यहां से करीद के जाऊंगा बहुत अच्छा है यहां पूरे देश भर में होटी कल्चर डिपार्टमेंट के द्वारा अलगलग स्टेट के अंदर सब्सीडी रहती है तो हर्याना के अंदर क्या सब्सीडी का लाब उठा सकते हैं जो नए किसान इसको चालू करना चाहते हैं दो स्टेट में भी फिलाल सब्सीडी मिल रही है एक है हर्याना और दूसरा है गुजरात गुजरात में फिफ्टी थाउजन पर हेक्टियर जहां तक मेरे को आइडिया है पर हेक्टियर के इसाब से नहीं धाई एकड़ के आसपास सवा दो एकड़ के आसपास आपको पचास अजार रुपे मिलता है लेकिन हर्याना गवर्मेंट ने अभी जस रीसेंटली ही अनांस किया है लास्ट मंत ही अनांस्मेंट हुआ ही है इसमें एक लाग बीस हजार रुपे की सब्सीडी मिलती है सब्सीड़ का और फिफ्टी थाउजन मिलती है आपको इसकी जो नरसरी है उसकी अच्छा एक कुछ पीछे वह भी है कुछ अप्रूवल लाइसेंसिंग या कुछ उसके नॉर्म्स भी रहते हैं उसका नॉर्म्स कुछ नहीं रहेगा जो आपको एक उनकी वेबसाइट है अर्याना गवर्मेंट की होर्टी कल्चर की आपको उस पर अपलाई करना होगा माई फसल माई ब तोड़ा है रजिस्टेशन प्री ओफ कोस्ट है रजिस्टेशन कर सकते हैं तो सब लाल हो गया कर दो को और अगर आप पहली बार चैनल पर तो सब्सक्राइब कर दो साथ में यह नोटिफिकेशन की घंटी दबा देना तो जल्दी मिलते हैं अगली वीडियो के साथ अब त कितान राम राम